मैं हूं मारूफ रजा और इस वक्त मैं बैठा हूं देवभूमि में, देहरादून में, और मेरे साथ मौजूद है पूर्व मंत्री जो कि उत्तराखंड के रहे हैं और वाइस प्रेसिडेंट है कांग्रेस के, हीरा सिंह बिष्ट। आपका स्वागत है। ना इधर की ना उधर की, एकदम सीधी बात, कांग्रेस जिस दहलीज पर अभी खड़ी है उत्तराखंड में, क्या इसी तर्ज पे कांग्रेस बनी थी? कांग्रेस का जिस तरीके से लगातार पतन होता जा रहा है अपनों के ही जरिए, कैसे निवारण होगा?
पतन तो नहीं कहेंगे हम लोग,
हम्म।
लेकिन जिस उम्मीद के साथ हमें आगे बढ़ना चाहिए तो उसमें हमारे यहाँ चूँकि डेमोक्रेसी ज़्यादा है, प्रजातंत्र ज़्यादा है, ज़्यादा ही है, ज़रूरत से ज़्यादा है, तो जो अपनी मर्जी करता है, कभी कभी व्यक्ति में इतना है माया तो पार्टी से बड़ा अपने को समझता है, या अपनी लीडरशिप दूसरे से आगे बढ़ने के लिए कुछ भी करने को तैयार है, तो वहाँ पर संगठन में कहीं ना कहीं कुछ छेद से दिखाई देते हैं, जो पीड़ा हमको है।
अच्छा, कुछ ज्यादा ही है, हाँ। जी, हम्म। अच्छा, नहीं, मुझे तो लगता है गड्ढे से हो गए, छेद नहीं, गड्ढे गए हैं बड़े बड़े।
हाँ, गड्ढे तो अब निश्चित रूप से भरे जाएंगे, तो थोड़ा सा परिपक्व लोगों की आवश्यकता है जो संगठन का महत्व दें, अपने को न दें।
जी।
संगठन महान होता है, तो उस संगठन का हम एक अभिन्न अंग है, तो उस दिशा में हमको विचारना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
और जो परिस्थितियां हैं, आज उत्तराखंड बिल्कुल BJP ने बिल्कुल दलदल में धकेल दिया, विकास के नाम पर शून्य है।
हम्म। अच्छा। हाँ, तो तभी दलदल में कमल खिलता है, तो कमल खिला हुआ है।
तो कमल कमल तो खिलावा, गंदगी में खिलावा, तो कमल खिलावा, कमल से लोगों को कुछ लाभ नहीं हो रहा ना।
अच्छा,
कमल तो देखने की चीज़ है, उसे छेड़ नहीं सकते, वो नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते।
लेकिन हाथ के लोगों ने अपने ही हाथ को झटका दे रखा है, तो जनता जनार्दन क्या करेगी?
नहीं, निश्चित रूप से वो उसको दोबारा फिर उस पर पुनर्विचार हो रहा, लोगों ने अपनी भी गलतियां महसूस कर रहे हैं। इसका परिणाम यह हुआ कि हम चुनाव में पराजित हुए हैं। लेकिन हमेशा समय एक जैसा नहीं होता, समय करवट लेता है।
हम्म। जी। हम्म।
अब राहुल गांधी की कन्याकुमारी से कश्मीर तक की यात्रा ने लोगों में एक दमखम भरा, एक जोश भरा, नौजवानों में, किसानों में, बेरोजगारों में।
हम्म।
उस दिशा में उत्तराखंड भी मजबूर है हम लोग आ, सोचने के लिए, और सब मिलजुल करके काम करेंगे। पार्टी का संदेश भी इसमें आ गया, तो निश्चित रूप से पार्टी की लीडरशिप में विश्वास करना पड़ेगा, स्थानीय लीडरशिप में विश्वास करना पड़ेगा, अहम को छोड़ना पड़ेगा, ये निश्चित रूप से।
हम्म। अहम को छोड़ना पड़ेगा। मुख्यमंत्रियों की फैक्ट्री बना हुआ ये प्रदेश नेताओं की यूं कहूं कि बिल्कुल मंडी है, एक से एक बड़ा नेता है और उसकी कद काठी उसकी उम्मीदों से कहीं ज़्यादा बढ़ी हुई है। लेकिन जिस तरीके से पटकी खाई, इतिहास ने करवट यहाँ पर ली और एक नया कीर्तिमान बनाया पुष्कर सिंह धामी ने, क्या इसकी आप परिकल्पना कर सकते थे?
नहीं, मैं पुष्कर सिंह धामी ने आप क्यों कह रहे, कैसे कह रहे, किस आधार पर कह रहे कि उसने कीर्तिमान बनाया?
22 साल में, 22 साल के उत्तराखंड में लगातार कोई व्यक्ति दोबारा मुख्यमंत्री बना, ये इतिहास ही तो है।
नहीं, दोबारा बना, दो चार दिन को बना, इतिहास ही बना, लेकिन हम दो बातें हैं, मंत्री बनना, प्रधानमंत्री बनना, विधायक बनना अपनी जगह है, लेकिन उससे इम्पोर्टेंट है कि आपने प्रदेश को दिया क्या, आपने देश को दिया क्या।
जी। हम्म हम्म। ठीक ठीक है।
मैं विधायक मंत्री बना, मैंने अपने क्षेत्र को दिया क्या, विकास के कुछ वो तो बताएं, स्तंभ क्या क्या खड़े किया अपने विकास के नाम पर, तो शून्य है।
ठीक है। हम्म।
बनना आसान है, खरीद फरोख्त आसान है, क्योंकि BJP ने उत्तराखंड में पहले इतिहास शुरू किया यहाँ पर खरीद फरोख्त का।
अच्छा।
उत्तराखंड में खरीद फरोख्त करके डेमोक्रेसी का गला घोटने का काम किया और यहाँ हमारी चुनी सरकार गिराने का रावत जी के उस समय भरसक प्रयास किया और खरीदे गए विधायक।
हम्म। हम्म।
मेरे पास भी ऑफर आई थी, बहुत बड़ी ऑफर आई थी, लेकिन हम नहीं, हम मानते हैं कि देश बड़ा है, फिर पार्टी बड़ी है, हम तो उसके अभिन्न अंग हैं।
जी। जी।
तो इस तरह से अव्यवस्थित करने का काम धन बल के आधार पर इन्होंने किया। तो BJP का वो मैसेज आ, मैं नहीं समझता कि आने वाली पीढ़ी के लिए कोई लाभदायक हो या देश या प्रदेश के लाभदायक हो।
लेकिन हीरा सिंह जी, बहुत सारे आपके जो गणमान्य मंत्री हैं, लोग हैं, वो कांग्रेस की हाथ को छोड़ करके BJP के कमल के साथ गए, वहां क्या स्थिति हुई? वहां तो कोई खरीदो फरोख्त नहीं हुई?
नहीं, हमारे यहाँ के
सुबोध उनियाल की अगर मैं बात करूं, एक दिग्गज नेता आपके पास था, अब वो दूसरी पार्टी में नजर आता है।
नहीं, वो तो बहुत है दूसरी पार्टी में, तो मैं कितने नाम गिनाऊं, अभी BJP में सुशोभित है, मंत्री पद पर भी सुशोभित है।
हाँ जी, तो इसमें कमी किसकी?
तो ये कमी तो BJP की है, जिन्होंने लालच दे करके मंत्री मुख्यमंत्री बना करके पैसों का लालच दे करके खरीद फरोख्त की।
हम्म।
खरीद तो सब जग जाहिर है इस मामले में, तो खुद गवाह हूँ इस बात का।
हम्म हम्म।
क्या ऑफर नहीं दी हमको, मुझे तो डिप्टी सीएम तक की ऑफर दी थी, धनबल तो अलग चीज़ें हैं, लेकिन नहीं कि हम लोग हमारे पार्टी के प्रति आस्था है, पार्टी बड़ी होती है तो उसको हम बेच नहीं सकते, उसे गिरवी नहीं रख सकते जब तक सांस में सांस है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
ये
अच्छी बात, अच्छी बात है। लेकिन बड़े-बड़े जो नेता आपके यहाँ पर हैं, आप भी एक ज़माना हो गया आपको इस पार्टी में, संगठन में, लेकिन जिस तरीके का तालमेल होना चाहिए वो तालमेल क्यों नहीं बन पा रहा? कहाँ चूक हो रही है, कहाँ दिक्कत है, कहाँ परेशानी है?
निश्चित रूप से ये इस बात से मैं आपके सहमत हूँ, ये जिम्मेदारी है जिस पर प्रदेश की जिम्मेदारी है, प्रदेश के प्रभारी हो, प्रदेश के अध्यक्ष हो, जिनको पार्टी हाईकमान ने विश्वास दे रखा, ये उनका काम है सबको जोड़ के रखना, सबकी भावनाओं का सम्मान करना, जो जिस जितना उपयोगी हो सकता उसका उस अनुभव का लाभ लेते हुए उसका उपयोग करना, उस दिशा में हम कहीं ना कहीं भी पिछड़े हैं, यही एक कारण है।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म। प्रीतम singh अलग, हरक singh अलग, हरीश रावत अलग, ये जो अलग-अलग तीन दिशाओं में कांग्रेस जा रही है और बल्कि कहूँ कि बहुआयामी हो रखी है, इसका एक आयाम 2024 से पहले हो जाएगा या इस बिखराव का फायदा दोबारा से BJP को मिलेगा?
मैंने एक बात कही आपको कि हमारे यहाँ
ज्यादा लोकतंत्र जी।
डेमोक्रेसी ज़्यादा है, अपनी बात कह देते हैं और लेकिन पार्टी का निर्देश सब मानते हैं, अनुशासन में रहते हैं।
हम्म। अच्छा।
BJP में इतना फर्क है, वहाँ डंडावाद है, वहाँ डंडा चलेगा।
अच्छा। हम्म।
अभी धामी के खिलाफ क्या लोग नहीं है, पूरे अंदर से पूरे चूहे की तरह से कुतरने का काम कर रहे हैं, तो फर्क इतना।
हम्म। हम्म।
लेकिन वहाँ उनका अनुशासन का डंडा, आरएसएस का डंडा वो थोड़ा सख्त है।
हम्म।
हमारा डेमोक्रेसी है, और डेमोक्रेसी का अब अति डेमोक्रेसी हो गई ना, वो डेमोक्रेसी एक हद तक तो ठीक है, लेकिन हमारे आती है इसलिए सब अपनी लीडरशिप स्टैब्लिश करने में लगे, बुरी बात नहीं है वो।
हम्म। हाँ, बुरी बात नहीं, लेकिन करण सिंह माहरा अभी इस पूरी स्थिति को संभाल रहे हैं, अध्यक्ष को संभाल रहे हैं, क्या लगता है किस तरीके की उनकी पॉलिसीज है, किस तरीके का उनका रवैया है कि क्या उनकी लीडरशिप में प्रदेश के तमाम छोटे बड़े दिग्गज और कमजोर सारे नेता उनकी एक आवाज पर खड़े हो रहे हैं?
करण मेहरा नौजवान हैं, भाग दौड़ कर रहे पूरे प्रदेश में, कोशिश कर रहे हैं, बातचीत भी कर रहे हैं, आ, लेकिन जो परिणाम सार्थक निकला उसमें भी कहीं ना कहीं किसी तरह से हमारी भी कमी हो सकती है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
करण मेहरा की कमी हम नहीं बताते, वो तो पूरे पार्टी के लिए प्रयास कर रहे हैं, समय दे रहे, दिन रात घर से बाहर रहकर पूरे पर्वत क्षेत्र में भ्रमण कर रहे हैं और लोगों की आस्था को भी जगा रहे हैं, लेकिन उनको जोड़ा चूंकि जो सीनियर है वो अहम के टकराव में है कि हमारे सामने जूनियर है, हम तो बहुत सीनियर है, वो अहम का टकराव पार्टी को, उनको तो ले डूबेगा, पार्टी को भी ले डूबेगा अगर वो टकराव नहीं छोड़ा।
हम्म। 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 जी। हम्म। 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 हम्म।
तो मैं समझता हूँ कि पार्टी में अपनी लीडरशिप को उभारना एक अच्छी बात है, लेकिन टकराव करना वो गलत बात है।
हाँ। हम्म।
जो जिम्मेदार है वो जिम्मे, जिसको अध्यक्ष बना बना मानना चाहिए, सरोकार करना चाहिए, कमी है तो उसके साथ बैठकर बात करनी चाहिए।
हम्म। हम्म। सही बात है।
लेकिन मैं बड़ा हूँ, मैं प्रभावशाली हूँ, बहुत सीनियर मैं हूँ, और इस तरह तो पार्टी के प्रति आस्था नहीं है। वो व्यक्ति ऊपर आ गया पार्टी से, विचारों से बड़ा व्यक्ति, और वो हो नहीं सकता।
हम्म। वो हो नहीं सकता। मुद्दों की भरमार है, एक के बाद एक मुद्दे हैं, लेकिन कांग्रेस उस तरीके से उन मुद्दों को भुना नहीं पा रही है, उनको वोट में कन्वर्ट नहीं कर पा रही, बल्कि यूं कहूं कि अपनी पराजय को जय में नहीं बदल पा रही।
नहीं, पार्टी का तो पिछले टाइम चुनाव में माहौल पार्टी के पक्ष में था पूरे, यह उम्मीद की जा रही थी कि हम पचास के लगभग विधानसभा में आएंगे, लेकिन एक तो मशीनरी करामात, बिल्कुल करामात है, इसमें तो मैं स्वीकार करता हूँ।
हम्म। हम्म। अच्छा, ईवीएम का जिन आप कहते हैं कि वाकई वो BJP के फेवर का होता है
ना, फेवर का नहीं, उस सेटिंग होती है, क्योंकि मुझे भी बीच में कुछ लोग आए मेरे पास तो अप्रोच नहीं कर पाए, लेकिन बीच में उन्होंने कहा ऐसा करेंगे ऐसा करेंगे, लोगों ने मैंने कहा मैं विश्वास नहीं करता हूँ, मैं डेमोक्रेसी प्रणाली पर करता हूँ, मैं इस चीज़ों पर विश्वास नहीं करता हूँ।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
लेकिन है उनका एक मामला, जब तक मशीन है तब तक कुछ नहीं कर सकते। और मोदी जी की बड़ी सीधी थ्योरी है, कांग्रेस ना आए भले बसपा आ जाए, सपा आ जाए, आप आ जाए, दूसरी आ जाए, उनको पता है इन्हें कभी भी खत्म कर दूंगा, कभी डकार दूंगा, लेकिन कांग्रेस को डकारना मोदी के बस की बात नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
इससे मोदी की ये इनके प्रकार क्षेत्रीय पार्टी को पीछे से बढ़ावा देना, जहाँ नहीं जीत पा रहे हैं, और कांग्रेस को नुकसान करो, उसे पता है कि कांग्रेस आएगी, आज नहीं आएगी कल आएगी, और कांग्रेस की लीडरशिप, गांधी परिवार की लीडरशिप, त्याग और बलिदान की लीडरशिप रही है, उसको इग्नोर इग्नोर नहीं कर सकते, उसको झुटला नहीं सकते, वो सत्य की कसौटी पर करें
हम्म। हम्म। देखिए, राजनीति में तो सब कुछ संभव है।
सब कुछ।
आप सत्ता में होते, आप भी तमाम उन तंत्रों का इस्तेमाल करते हैं। आज BJP है, मोदी जी है, वो भी उन तंत्रों का इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से, जिस मजबूती से वो इस्तेमाल कर रहे हैं, कांग्रेस वहां पर बिल्कुल हथियार डाले पड़ी है।
नहीं, ऐसा नहीं है। वैसे ये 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 ज़रूर है कि हम लोग जब सेल्फिश हो जाते हैं, पार्टी के कुछ नेता या हीरा सिंह बिष्ट हो, अगर मैं अपने इंटरेस्ट को पार्टी से आगे रखूंगा तो फिर नुकसानदायक हो मेरे लिए भी होगा, पार्टी के हो सकता है कुछ लोग ऐसे हों, लेकिन हमारे यहाँ गांधी परिवार की लीडरशिप तो इस्टेब्लिश लीडरशिप है, वो आज भी है।
हम्म। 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 हम्म।
राहुल गांधी का इतना बड़ा यात्रा परिश्रम प्रकल्प वो उन्होंने दिखा दिया, वो देश को जोड़ने के लिए तो चले थे कि हाथ से हाथ मिलाओ।
हम्म।
ये जो जातिवाद, धर्मवाद, हिंदू मुस्लिम, मंदिर मस्जिद, ये झगड़े, मोदी तो इसी बात की खा रहे ना BJP वाले तो, तो वो वो नहीं चलेगा इस डेमोक्रेसी में।
हम्म।
इस देश में सबकी कुर्बानी बलिदान का अपना अपना इतिहास है, लेकिन सबको जोड़कर रखना, संविधान में जब आप अंबेडकर जी ने व्यवस्था दी थी, उस व्यवस्था को रख सुनिश्चित रखना और सब में एक ही मेरा हिंदुस्तान है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
आज क्यों हो रहा कि नहीं ये बाहरी हैं, ये ये पूरब के, पश्चिम के, ये उत्तर के, पहाड़ के, मैदान के, ये मुसलमान है, हिंदू है, क्यों?
हम्म।
ये तो इसी बात की रोटी खा रहे हैं ना, Divide and rule.
हम्म।
ये अंग्रेजों के पिट्ठू हैं ये तो।
Divide and rule. हम्म।
उस समय आज़ादी के टाइम पे अंग्रेजों की गवाहियाँ दी इन्होंने कांग्रेस के खिलाफ, सत्याग्रह के खिलाफ।
हम्म। हम्म।
प्रमाण है जो देश के सर्वोच्च पद पर गए उनकी राजस्थान मध्य प्रदेश में गवाही है कोर्ट में कि हाँ ये कांग्रेस ऐसा कर रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस बात को कोई नहीं देख रहा।
हम्म।
आज बस चल रहा लट। मैं ये कह रहा हूँ आप अचीवमेंट बता दीजिए।
हम्म।
अरे आप जीतना आसान है, मैं चुनाव जीत जाता, ये इनके प्रकरण।
हम्म। हम्म।
मैं जनता को क्या दे रहा हूँ, मैं प्रदेश की जनता को मैं उदाहरण मांग रहा हूँ, मैं BJP से उदाहरण मांग रहा हूँ।
हम्म।
देखिए दूसरा टर्म चल रहा है इनका, एक इंजीनियरिंग कॉलेज बता दें, एक मेडिकल कॉलेज बता दें, अरे छोड़े एक आईटीआई बता दें, कहाँ खोली इन्होंने त्योड़ी के टाइम में।
हम्म। हम्म। चलिए अभी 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 मैं बात करूं और एकदम सीधी बात में बहुत सारी मेरे पास बातें हैं। BJP ने कुछ नहीं दिया, लेकिन BJP लगातार जो है वो कमल खिलाती जा रही। क्यों खिलाती जा रही, कहीं ना जाइए, सीधी बात पे बने रहिए और मेरे साथ बने हुए हीरा सिंह बिष्ट।
गोंद स्याह, जोड़ों के दर्द का प्राकृतिक इलाज। गोंद मोरिंगा, चमकती त्वचा और सुंदर घने बालों का राज।
वेलकम बैक, आप देख रहे हैं एकदम सीधी बात और मेरे साथ बैठे हुए हैं हीरा सिंह बिष्ट जी, दिग्गज नेता है उत्तराखंड के, पूर्व मंत्री रहे और अभी वाइस प्रेसिडेंट है। लगातार बात करते हैं और बेबाक करते हैं। क्या कहेंगे, उत्तराखंड का युवा सड़क पर है, लाठियां खा रहा है और बार-बार कहा जाता है कि उत्तराखंड का पानी और जवानी उत्तराखंड नहीं बचा पा रहा। क्यों नहीं बचा पा रहा?
आपने कहा बार बार फूल कमल खिल रहा है, BJP आ रही है, तो ये तो मिलेगा।
जी।
जब बिना सोचे समझे वोटों खरीदा जाएगा, लोगों को गुमराह किया जाएगा, आखिर कब तक?
हम्म। हम्म।
एक सीमा तो, तो गुमराह कर सकते हैं। आप सत्ता में आके सरकार क्या मिला? भर्ती प्रकरण एक के बाद एक, विधानसभा से लेकर पटवारी हुआ, पुलिस हुआ, फॉरेस्ट के हुआ, सारे भागों में क्यों धामी साहब के साथ गड़बड़ियाँ मिल रही? इससे पहले क्यों नहीं ऐसी गड़बड़ियाँ हुई?
यह जो करोड़ रुपए इकट्ठा किया जा रहा है खनन से और भर्तियों से, ये दिल्ली जा रहा है, गद्दी बचाने के लिए जा रहा है ये पैसा।
हम्म, अच्छा। अच्छा।
मैं नहीं मानता कि इतनी बड़ी गड़बड़ी है बिना मुख्यमंत्री के कार्यालय की शह पे हो जाए प्रदेश में, कि डर भय नहीं, अधिकारी क्या कर रहे, आईएएस क्या कर रहे, जो इतनी इतनी ऊंची तनख्वाहें ले रहे, कि एक की बात सारे विभागों में ये सिलसिला ने उत्तराखंड की छवि को खराब कर दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
अरे अंकिता भंडारी केस हुआ था कि कौन वीआईपी है जिसके लिए आ, हमारी उत्तराखंड की शान गौरव गरिमा की महिला को प्रस्तुत करने का काम किया था, क्यों नहीं डिस्क्लोज कर रहे उस बात को?
हम्म। हम्म। हम्म।
क्यों गवाहों पर दबाव डाल कह रहे कि नहीं हम नार्को टेस्ट नहीं कराएंगे?
हम्म।
हिम्मत है उनकी, सीबीआई को मना कर दे, किसी को मना कर दे, इंटेलिजेंस को मना कर दे कि नहीं कराएंगे, दबाव में तो कर रहे हो लोग काम।
हम्म।
तो होगी
ये तो हमेशा होता रहा है कि जो भी सरकारें होती हैं केंद्र में, वो कहती है कि सीबीआई जो है वो सरकार का तोता है। तो अब अगर वो तोता BJP की बोली बोल रहा है तो दिक्कत कांग्रेस को नहीं होनी चाहिए।
नहीं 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 नहीं, कांग्रेस पर अभी कांग्रेस पर कभी ऐसे आरोप नहीं लगे आज तक, न कांग्रेस ने ऐसा हस्तक्षेप किया कभी, उनकी इंडिपेंडेंसी को बना के रखा कांग्रेस ने। ये आज सीबीआई है, ईडी है, रिजर्व बैंक के गवर्नर ने बयान दिया था, जो दुर्गति इस प्रदेश में कर रखी कोई आप आप इससे बड़ा उदाहरण क्या होगा?
हम्म।
हमें जो शर्म आती अलग है, मैं इन शब्दों को कहना नहीं चाहता, मैंने लॉ कर रखा, वो गलत करी, थोड़े दिन प्रैक्टिस भी करी, मुझे इन शब्दों को कहना नहीं होता कि जो अपने पक्ष में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय लिया सब राज्यसभा में और आज राज्यपाल बने हैं, ये तो बात ओपन होगी, आपके मीडिया ने इस बातों को उछाला तो क्या रहेगा बचा गया?
हम्म। जी।
जब सुप्रीम कोर्ट जहां सबकी आस्था है, जो सरकार से ही बड़ा है, जो केंद्र की राज्य सरकार को नियंत्रण कर सकता है, जब वहां ये होगा कि ये कर दे तुझे इनाम मिलेगा, तो मैं बचा कुछ नहीं। अब तो ये मोदी के टाइम में संभव है, केवल और नहीं कर सकता कोई।
नहीं, वो तो कहते हैं कि मोदी है तो मुमकिन है, वो तो कहते हैं कि मोदी है तो मुमकिन है, लेकिन साथ में आप कहते हैं मुद्दों की झड़ी आपके पास है, तो क्या जनता जो है, जनता जनार्दन जो है, वो आपको लगती है कि इतना समझती नहीं कि खाली जो लॉलीपॉप है वो देख करके उसको चख करके एक पार्टी को वोट दे देती है?
हाँ यस, नहीं यहाँ तो आ, मैं नहीं समझता कि वोट दिया लोगों ने तो लोग पछता रहे हैं।
हाँ।
आप हमारी देवभूमि है, हमारी यात्रा होती है, लाखों लोग आते हैं और कहते हैं हमारी वजह से आ रहे लोग।
हम्म।
अरे तुम्हारी क्या व्यवस्था थी?
हम्म।
पिछले टाइम दस बारह लाख लोग यात्रा को हमेशा ही आते हैं, धार्मिक भावना उसे किसी पार्टी का कोई योगदान नहीं है।
हम्म।
और वहाँ पर दो सौ ढाई सौ लोग मर गए, ऑक्सीजन नहीं मिली, दवाई नहीं मिली, कोई कैंप नहीं था, ये शर्म नहीं आई?
हम्म। हम्म।
फर्जी दवा घोटाला हरिद्वार में मिला, क्या शर्म नहीं आ रही हमें? हमें ये बता दीजिए, क्या उत्तराखंड के अलावा किसी देश में प्रदेश में ऐसा हुआ कि हाई कोर्ट ने कहा, जो हमारे दस पंद्रह साल से संविदा पर कर्मचारी काम कर रहे, लगभग पंद्रह हजार कर्मचारी काम कर रहे हैं, उन्होंने कहा नहीं रेगुलर करो, नियमित करो, हम भी लड़ाई लड़ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
उन्होंने हाई कोर्ट से लगा, हाई कोर्ट ने कहा कि इनको नियमित करो, रेगुलर करो, या समान कार्य का समान वेतन दो, राज्य सरकार ने उनको दो अगर तुम टेक्निकल दिक्कत है।
ये पहली है BJP की सरकार शर्मनासार कि सुप्रीम कोर्ट चली गई कि हम अपने कर्मचारी वेतन नहीं बढ़ाएंगे, ये हाई कोर्ट के आदेश को रद्द करो।
हम्म।
हिंदुस्तान में कहीं नहीं हुआ होगा ऐसा।
ठीक है।
अगर उनको प्यार है कि हमारे कर्मचारी हमारे भाई भतीजे बेटे हैं, प्रदेश के होनहार नौजवान, इनको रोजगार दो, तो सुप्रीम कोर्ट जाती है सरकार। ये धब्बा है, कलंक है। एक काम, ये मैं तो कह रहा है कि एक काम तो बता दें। अभी इकबालपुर चीनी मिल का ढाई सौ करोड़ कितना बता, एक चीनी मिल का आपने बड़ी बहादुरी कर दी, एक काम और कर दिया। शर्मसार कि इंदिरा जी ने, कांग्रेस ने तो पूंजीपतियों से ये मिलें या उद्योग लिए थे कि जहाँ शोषण हो रहा था, अन्याय, वो सरकारी मिल को इन्होंने परसों फिर उधम सिंह नगर की एक, एक प्राइवेट कंपनी को दे दी।
हाँ।
दूसरा बड़ा कलंकित काम किया सरकार ने, हम विरोध करेंगे उसका। उन कर्मचारियों का भविष्य क्या?
ये तो कहते हैं सबका साथ सबका विकास कर रहे हैं, और विकास की तर्ज पर थोड़ा बहुत खमियाजा भुगतना पड़ता है क्योंकि विकास आगे तभी बढ़ेगा, तो उस तर्ज पे वो चल रहे हैं।
सबका विकास हो तो बड़ी अच्छी बात है, किसान का हो मजदूर का हो, क्या विकास है? आज अडानी के अलावा, अडानी का नाम नहीं आप ले रहे, अडानी के अलावा अडानी में जान, आप जेपीसी की मीटिंग में आप क्या क्या दिक्कत आ रही है ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की बैठक में, मोदी जी को क्या दिक्कत अगर साफ के साफ है, क्या किया आपने? आपने ये बताइए ना कि आपने इस देश को कहाँ गए वो दो करोड़ प्रतिवर्ष की नौकरियां, कहाँ गए पंद्रह लाख खाते, ये बताएं ना।
हम्म। हम्म।
पंद्रह करोड़ लोग आज तक सरकारी कर्मचारियों से मोदी जी की नीतियों से बाहर हो गए, चाहे रेलवे के हैं चाहे कोल इंडिया भेज दी छः के छः, जिससे पंद्रह लाख लोग काम करते हैं हिंदुस्तान में, कोल इंडिया सब प्राइवेट को दे दी।
हम्म। हम्म। ठीक है, ठीक है।
क्या बिगाड़ रहे थे वो?
हम्म।
नेशनलाइज की थी इंदिरा। अरे इंदिरा गांधी ने, कांग्रेस ने तो पूंजीपतियों से लेकर जनता को सार्वजनिक उपक्रम बनाए थे वो, आज उन उपक्रम को फिर पूंजीपतियों के हवाले कर दिया पूरे देश को। आप ये बताइए रोजगार के मामले में क्या किया आपने? वो किसान कितने, आठ सौ किसान मारे गए ना, तब आपने कानून वापस लिया ना।
हम्म।
तो किसान और मजदूर का गला घोटेंगे ये गाड़ी के दो पहिया डेमोक्रेसी हिंदुस्तान के।
वो तो, वो तो पूरी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बनती जा रही है, देश की सबसे प-, बड़ी पार्टी बनती जा रही है, और जिस तरीके से लगातार वो राज्यों में और केंद्र में आती जा रही है, इस बार 403 का टारगेट है, कहाँ करेगी कांग्रेस?
देखो उसे कोई नहीं रोक सकता हमारा। वो मैं कह रहा हूँ वो पाँच सौ ले आए।
हाँ।
आने वाली पीढ़ी इस बात को पूछे कि हमारे लिए क्या किया, हमारे रोजगार की क्या व्यवस्था की, कितने रोजगार दिए आपने।
हम्म।
रेलवे की एक सौ से ज़्यादा लाइनें बेच दी, बंदरगाह बेच दिए आपने, एयरपोर्ट बेच दिए, छः के छः कोल इंडिया के खाने बेच दी, सरकार नेशनलाइज थी वो।
लेकिन हीरा सिंह जी, आप बात करते हैं अडानी की, अडानी को क्या रॉबर्ट वाड्रा ने नहीं पाला, कांग्रेस ने नहीं पाला, या दूसरी सरकारों ने नहीं पाला? आज वो इस लेवल पे बड़ा हो गया है तो हमें नजर आ रहा है।
अरे आज इस लेवल पे नहीं, आज वो देश को चूस रहा, देश को कंगाल कर रहा, सारे रिजर्व बैंक उसके अंडर में, एल आई सी उसके अंडर में, सारी फाइनेंस कंपनियां उसके अंडर में। आज वो पहले तो कांग्रेस तो नियंत्रित रखती थी ना, कांग्रेस लगाती थी, मदद भी करती थी, तो सार्वजनिक के उपक्रम के लिहाज से करते थे, जनता के हित के लिए करते थे।
हाँ।
आज वो व्यक्तिगत एक आदमी का साध रहा। ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि आज प्रधानमंत्री का अडानी नहीं कह रहे, लोग कह रहे अडानी का प्रधानमंत्री है।
हम्म।
ये ये शर्म की बात है, ये बड़ी बात है।
अच्छा अच्छा, ये दुर्भाग्यपूर्ण ये नहीं है कि जिस तरीके से विपक्ष यहाँ पर बिखरा हुआ वैसे ही पूरे देश में बिखरा हुआ।
नहीं, विपक्ष तो इस समय पार्लियामेंट में एक है, जेपीसी की मांग कर रहा है, अडानी का मोदी जी की एक हिम्मत नहीं, एक शब्द ले। ये मोदी जी प्रदेश मैं नहीं समझता कि मैं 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 दो तीन
लेकिन इलेक्शन आते सब बिखर जाता है। अडानी को लेकर के एक साथ हैं। अभी 2024 के चुनाव की घोषणा होने दीजिए, सब अपने अपने झंडे और अपने अपने डंडे और नारों के साथ अलग नजर आएंगे।
वो तो डेमोक्रेसी है, देखो वो तो सुंदरता है इस कॉन्स्टिट्यूशन की, हमारे देश की वो है। ये एक है तो एक है तो अभी अभी नहीं, ये देश को तबाह करेंगे, उस दिन लोगों को याद आएगा क्या क्या मोदी जी क्या कर रहे हैं। सरमायादारों को पालने के अलावा किसानों को मैंने बता दिया, बेरोजगारों को मैंने बता दिया, पंद्रह करोड़ लोग बेरोजगार हो चुके रिकॉर्डेड है। और मोदी जी ने सेंसस ऑफिस को भारत सरकार के बंद कर दिया जब ये बाहर रिपोर्ट आई कि बेरोजगारी की सीमा इतनी बढ़ती जा रही है। क्या मिला नोटबंदी से, क्या मिला, कितने लोग मर गए? मुझे ये बताएं ना किसानों को, मैं उत्तराखंड में बता रहा हूँ, आप बताइए कितने ट्यूबवेल बनाए किसानों के हित के लिए,
वो तो स्मार्ट सिटी बना रहे हैं, पूरे उत्तराखंड को चमका रहे हैं।
क्या चमका रहे? मुझे एक उदाहरण एक उदाहरण बता दीजिए कि चमकाने के लिए ए, क्या कर रहे हो ये ये दुर्दशा देखिए आप, तीन महीने सड़कों का क्या हाल हो रहा है। स्मार्ट सिटी है, हजारों करोड़ रुपए सुहा कर दिया, हजारों करोड़ स्मार्ट, और इनाम भी मिल गया उनको। पता नहीं कौन इनाम बांट रहा, कौन देहरादून शहर को बर्बाद कर जाओ। देहरादून था ये, इसको बर्बाद करने पर लगे। मैं उपलब्ध, मैं तो अचीवमेंट्स कह रहा, तिवारी जी ने सिडकुल बनाए थे, तीन कंसेशन वाजपेयी जी से लिए थे, मैं, और वाजपेयी जी ने दिए थे तिवारी जी की प्रपोजल को कि हमें इनकम टैक्स में छूट दे दो, सेल टैक्स साइज में कंपनी आ रही, हमें उत्तराखंड नया राज्य बना, रोजगार मिल जाए, कंपनी आ जाएंगी। कंपनी खूब आई और सिडकुल बना और साढ़े तीन लाख लोगों को लगभग रोजगार मिला। आज से सक्रिय कंपनी भाग रही।
ठीक है,
अगर आपका डबल इंजन है, वो डबल इंजन का फायदा उठाओ ना। मैंने तो मुख्यमंत्री को पहले मुख्यमंत्री किया था ये तीन कंसेशन ले लिया, कंपनी रुक जाएंगे और कंपनी आ जाएंगी। तो यहाँ साढ़े तीन लाख तिवारी जी को मिला था, आज पचास हजार भी नहीं है, सारी कंपनी भाग गई वापस। तो ये हाँ,
चलिए, सब कुछ सब कुछ जो है ना वो विपरीत दिशा में जा रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है। क्या 2024 में हाथ को मजबूती मिल पाएगी? पांच उंगलियां हैं और पांच ही सीटें हैं, कितनी हाथ में लगेगी कांग्रेस के?
निश्चित रूप से कांग्रेस इसको मंथन कर रही है और कांग्रेस की संगठन को मजबूत बनाने की दिशा में काम हो रहा है। हाई कमान में हमारा इस बारे में बहुत गंभीर है और बहुत जल्दी मीटिंग होकर इसको क्षेत्रों में बांट कर डिसेंट्रलाइजेशन पावर का करके हम लोग हर पार्लियामेंट पे फोकस करेंगे, हर पार्लियामेंट को जीतेंगे, क्योंकि भाजपा के लोगों को कुछ कहने को नहीं है आज भी कि हमने केंद्र में सरकार बनाई, केंद्र ने हमको क्या दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस केंद्र का उत्तराखंड का देवभूमि का लाभ तो सब उठा रहे, यहाँ तक उठा रहे कि प्रधानमंत्री भी केदारनाथ में जाकर के सुरंग के अंदर मीडिया वालों को ले जाकर फोटो के मैं, अरे शिव भक्त व्यक्तिगत है, शिव भक्त है, मंदिर में पूजा करना मेरी आस्था है, उसके बाद बाहर आकर हिंदुस्तान को बाय बाय करके सारे मीडिया को उपयोग, ये देवभूमि का उपयोग आप राजनीति के लिए कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हाँ, ठीक, हाँ। हम्म।
आपकी धार्मिक भावना नहीं हो, धार्मिक भावना राजनीति में उपयोग कर रहे हैं आप इतने बड़े पद पर होकर। अरे कुछ तो गरिमा शालीनता रखो, ये पूजा पाठ मेरी व्यक्तिगत होती है, ये फोटो कैमरे घुमाने के लिए नहीं होती।
ठीक है। अच्छा, ये मुझे बता दिए, राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा से कांग्रेस को और खास करके उत्तराखंड कांग्रेस को कितना फायदा होने वाला है?
हमारे उत्तराखंड से भी लगभग सौ से अधिक नौजवान निरंतर यात्रा में रहे, कन्याकुमारी से ऊपर तक।
हम्म। हम्म।
एक पूरे देश से मैसेज चला गया कि वो नौजवान इस देश को जोड़ना चाहता है।
हम्म।
वो नौजवान पहाड़ के मैदान की, हिंदू मुसलमान की, धर्म जाति की, इसको सबको ख़त्म करके हाथ से हाथ मिलाओ कार्यक्रम पूरे विधानसभा स्तर पर सभी जगह चल रहा। लेकिन उसने एक साहस दिखाया, पैदल चल के साढ़े तीन हजार किलोमीटर एक शर्ट में कि आंधी तूफान बारिश कुछ नहीं होती, इच्छा शक्ति मजबूत हो।
हम्म। हम्म।
राहुल गांधी ने दिखाया ये ठंड बर्फ कुछ नहीं होती, will power.
लेकिन क्या कांग्रेस 2024 तक इस यात्रा को, इस यात्रा के प्रभाव को बचा पाएगी, जिंदा रख पाएगी?
इसीलिए वो अगला कार्यक्रम बनाया ना हमने, पार्टी ने हाईकमान ने दिया कि गांव-गांव जाकर के विधानसभा वाइज हर स्तर पे ब्लॉक में जाकर के हाथ से हाथ मिलाओ का मतलब वही संदेश है कि हम सब एक हैं, हम आपके दुख सुख में साथी हैं, कोई मतभेद नहीं, कोई जाति धर्म नहीं।
हम्म।
ये कार्यक्रम उसी का एक अगला अंग है, ये अगला पड़ाव है गांव-गांव पहुंचाने का।
अगला पार्ट टू है ये। हाँ, लेकिन यहाँ पर हाथ से हाथ मिलाने की बात करें, दिल से दिल मिलाने की बात कर रहे हैं, हरिद्वार की सीट में बहुत बड़ा कांटा है, दोनों ही रावत, हरक सिंह रावत और हरीश रावत, किसका कद ज्यादा अच्छा और किसके हिस्से में वो सीट आएगी, आएगी या उसमें भी तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा होगा?
जी ना ना ना, अभी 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 तो अपने अपने विचार रख रहे। मैंने कहना कहा ना कि हमारे यहाँ डेमोक्रेसी बहुत ज़्यादा है, उनके यहाँ गला घोट है तो हमारे यहाँ तो खुले हवा में सांस लेने वाले लोग हैं, तो सबने क्लेम कर दिया।
जी, लेकिन हीरा सिंह बिष्ट जी ज्यादा शुगर खाने से शुगर हो जाती है।
तो उसमें उन्होंने किया तो अभी तीसरा कैंडिडेट भी आ सकता है, चौथा भी आ सकता है।
हम्म, कमी नहीं है, फैक्ट्री है।
कांग्रेस में नेताओं की कोई कमी नहीं है। ये नहीं है कि किसी ने कह दिया तो नेता बन गया, उसको टिकट मिल गया।
हम्म।
जब मैंने कहा ना हमारा डेमोक्रेसी, किसने क्लेम कर दिया अपनी बात कर।
अच्छा, पांच में से कितनी सीटें आपने बताया नहीं अभी तक।
तो इस समय हालत BJP, मैं तो यही कह सकता हूँ BJP को जीतने की स्थिति में कोई एमपी नहीं दिखाई दे रहा, चाहे टिहरी का हो, पौड़ी का हो, कहीं भी हरिद्वार का हो।
अच्छा, हम्म,
वो अब उपलब्धि तो बता नहीं पा रहे अपनी, एक उपलब्धि बताया पार्लियामेंट में।
हम्म, लेकिन जीत जाते फिर भी।
वो मोदी के पास जाता नहीं, किसी की हिम्मत ही नहीं बात करने की ना।
नहीं, जीत जाते फिर भी।
जीत जाते हैं तो मशीनरी करवाते हैं, पैसे का धन बल का उपयोग है, बहुत धन बल का उपयोग है, सारा पैसा कहाँ जा रहा हो।
अच्छा, अच्छा,
ये जो अगर आज भर्ती में करोड़ों रुपए इकट्ठा हो रहा, खनन में करोड़ों रुपए इकट्ठा हो रहा, ये शराब में नीति में खनन का करोड़ों रुपए इकट्ठा हो रहा, कहाँ जा रहा?
हम्म, तो वो लोकतंत्र को खरीद ले रहा है।
वो वोटों को खरीदने का काम कर रहे हैं। ये देश की व्यवस्था को उन्होंने चरमरा दिया, अपना हमारा अधिकार जो उपयोग होना चाहिए हमको दिया संविधान में, उसका उसको नहीं दे रहे।
हम्म, हम्म, हम्म,
खरीद फरोख्त का सिलसिला इस डेमोक्रेसी में बड़ी भारी, मैं तो कह रहा मोदी जी इतने दमदार हैं तो इस चीज़ को रोको कि वोटों की खरीद फरोख्त हो गई, ये जो सर पार्टी तोड़, ये तोड़, वो तोड़, ये करने का काम इन्होंने किया।
हम्म, हम्म,
तो वहाँ कहाँ मोदी जी का जो आयरन मैन कहते हैं, एक आयरन मैन हिंदुस्तान में बना, कौन है वो?
हम्म,
पटेल से आगे पहुँच रहे जी, वो मोदी जी हैं।
हम्म, हम्म,
क्यों भाई?
प्रधानमंत्री का काम है कि अमेरिका में जाए और दो पार्टियों का झगड़ा हो रहा है, लड़ रहा, तो वहाँ प्रदेश का प्रधानमंत्री के अब की बार ट्रंप सरकार, बोलो अब की बार ट्रंप सरकार, यार इतनी गिरावट तो मत करो ना, चली गई वो, चली गई।
हम्म। हम्म। चलिए उस वो ट्रम्प सरकार भी चली गई। हाँ।
इसलिए राजीव गांधी को, इंदिरा जी को लेने नेता आते थे, वहाँ का राष्ट्रपति खुद आता था रिसीव करने, आपके सेक्रेटरी को भेजा, मोदी को देख लिया ना हैसियत कैसी है, ये ये उपलब्धि है हमारे देश की, ये उपलब्धि है, इसको भूला नहीं सकते आप लोग।
हम्म। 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 चलिए। चलिए, बहुत शुक्रिया हीरा सिंह बिष्ट जी, आपने बड़ी बेबाकी से मेरे सभी सवालों का जवाब दिया और वक्त दिया, बहुत धन्यवाद आपका।
बहुत बहुत थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद,
जी, तो एकदम सीधी बात में बिल्कुल सटीक और सीधी बात की हीरा सिंह बिष्ट ने। उनको उम्मीदें बहुत ज़्यादा, लेकिन अभी तक वो साफ नहीं कर पाए पाँच में से कितनी उम्मीदें हैं। उम्मीदों पर जहां कायम है तो कांग्रेस भी कायम है। देखते हैं 2024 में क्या होगा और अगले हफ्ते एक नए मेहमान के साथ आप भी देखिएगा एकदम सीधी बात। तब तक मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त, अपना रखे ख्याल, देखते रहे News World India. धन्यवाद, नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद।
बहुत।